जय हिंद मेरे प्यारे साथियों, उम्मीद है कि आप बेहतर होंगे, शानदार, जबरदस्त, जिंदाबाद होंगे। तो क्या हालचाल है भाई आप लोगों के? मैं हूं आपका दोस्त अभिषेक और आप देखना शुरू कर चुके हैं MD Classes का ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। आइए शुरुआत करते हैं बिहार पुलिस कांस्टेबल में गर्दा मचाने के लिए और उन योद्धाओं के साथ जिन्होंने अपने इच्छा शक्ति के बदौलत एकदम दोबारा मेहनत से चोर उचक्कों को पकड़वा ही दिया। अगर आप लोग नहीं चाहते तो बिहार पुलिस कांस्टेबल में इतने सारे चोर कहां पकड़े जाते? वो तो आप ही की तो कृपा रही जिन लोगों ने इतने सारे चोर पकड़वाए हैं। तो भैया आप सभी पुलिसों का, पुलिस का तो लक्षण आप में दिख रहा है कि एग्जाम शुरू होने से पहले ही आपने पूरी तरह से पूरी एनर्जी के साथ पहले सबसे पहले काम क्या किया, चोरों को पकड़वाया। तो एकदम बहुत बढ़िया। तो आपके अंदर है लक्षण बनने का, यानी वर्दी की पूरी तरह से गरिमा बनाए रखेंगे। तो आइए शुरुआत करते हैं आज की क्लास का, लेकर चलते हैं आज की क्लास को। सबसे पहले हम बता दें कि आज साइंस की एक गेस पेपर की तीसरी नंबर की क्लास है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, निम्नलिखित में से सही कथन चुनिए। Choose the correct correct statement among the following. The melting point of solid is fixed. कह रहा है कि ठोस का गलनांक जो होता है निश्चित होता है, द्रवों का हिमांक और घनत्व ठोसों की अपेक्षा कम होता है। The freezing point and density of a liquid are less than that of solid. फिर कह रहे हैं गैसों का क्रांतिक ताप निश्चित होता है। इसमें से क्या सही होगा, क्या राइट है? अरे वाह, एकदम मौसम बदल दिया एक बार में ही आप लोग पूरी तरह से एकदम हौसले के साथ। इसका सही जवाब है ऑल। एकदम सभी एनर्जी के साथ जवाब दिए हैं। लेकर चलते हैं दूसरे क्वेश्चन के तहत। अच्छा, यहां पर गलनांक क्वथनांक बाकी सब तो आप जान रहे हैं, ठीक है, यहां लेके चलते हैं। शीशे के पात्र में रखे जल के अणुओं तथा शीशे के अणुओं के मध्य आकर्षण बल को क्या कहते हैं? आकर्षण बल की बात कहा है, ससंजक बल, आसंजक बल, अपकेंद्रीय बल। हाँ भैया राज, नवीन, भारती, एकदम जबरदस्त, अमृता, बिल्कुल, मधु, रुपेश जी, कल्पना प्रजापति, जगदीश, एकदम। यहां पे अपकेंद्रीय बल से आप जानते हैं ना, एक आप जानते हैं क्रीम निकालना, क्रीम से मक्खन निकालना, तो मक्खन निकालने में किसका इस्तेमाल किया जाता है बाबू?
मक्खन निकालना हो या वॉशिंग मशीन से सफाई करनी हो, वॉशिंग मशीन से सफाई करनी हो या मक्खन निकालना हो, दोनों में हम अपकेंद्रीय बल का इस्तेमाल करते हैं। शीशे, अब देखिएगा जल के अणु का जल के अणुओं के साथ जो दोस्ती होती है उसको ससंजक बल कहते हैं, लेकिन जल का जब शीशे के साथ होगा असंजक बल। आसंजक बल हमेशा जल का शीशे के साथ है, याद रखिएगा, है ना। अगला क्वेश्चन देखिएगा, पूछा है जल का अधिकतम घनत्व तो केल्विन में बताओ, सेल्सियस में तो बता लोगे, केल्विन में बताओ भैया। नगमा खातून जी गुड आफ्टरनून, बिंदिया, ज्योति, हाँ विभूति, अनीता, एकता पांडे, बिल्कुल, राजन है, कल्पना है, सुचिता, अमृता, भारती, जबरदस्त एनर्जी है आज आप लोगों की, बहुत बढ़िया। क्या होगा जवाब? तो यहां पर देखिएगा चार डिग्री सेंटीग्रेड है, चार डिग्री सेंटीग्रेड है, और इसी चार डिग्री सेंटीग्रेड पर किसी भी जल का घनत्व क्या होता है? अधिकतम होता है। तो जल का घनत्व कहां पर अधिकतम होता है? चार डिग्री सेंटीग्रेड पर अधिकतम होता है। तो चार डिग्री सेंटीग्रेड को केल्विन में बदलेंगे तो 277 केल्विन होगा। कितना होगा भाई? 277 केल्विन होगा, 277 केल्विन। याद रहेगा, कोई डाउट तो नहीं है? बिल्कुल। तो जिन लोगों ने 277 लगाया उनका सही है, 273 वाले 373 पर पानी उबलता है भाई। 100 डिग्री सेंटीग्रेड पानी का बॉइलिंग पॉइंट होता है, और इसी को जब केल्विन में बदलते हैं तो 373 केल्विन हो जाता है। क्या हो जाता है? 373 केल्विन हो जाता है। सर एमडी ऐप नहीं चल रहा है, बिल्कुल चलेगा, अगर कोई दिक्कत होगी तो बिल्कुल उसको देखा जा रहा है। यहां पर पूछा है समुद्र के प्लवन करते ही आइसबर्ग का कितना भाग, भैया एक एक कौन सी जहाज डूबा था वो, क्या नाम था उसका, अरे जिसपे फिल्म आई थी, याद आ रहा है आप लोगों को? सर जी मेरा नाम लीजिए, विकास, आगे लतू चला। आइसबर्ग, अच्छा एक मूवी थी जिसका नाम था टाइटैनिक, क्या नाम था वो? टाइटैनिक। टाइटैनिक ऐसे जा रही थी, ये टाइटैनिक है ए बाबू, इसको माना जाएगा ये टाइटैनिक है, ठीक है, ये देखो ये सब टाइटैनिक है। अब क्या हुआ, आगे एक आइसबर्ग आ गया, तो वो आइसबर्ग जो था वो पानी के ऊपर जितना था उससे बड़ा पानी के नीचे था। तो कितना भाग ऊपर होगा, कितना भाग पानी के नीचे होगा, ऊपर वाला भाग कितना होगा, एक बटा दस की एक बटा नौ। बढ़िया सवाल है, गलत ना होना चाहिए। एक बटा दस भाग ऊपर होगा, एक बटा नौ वाले थोड़ा समझ जाए, एक बटा दस ऊपर होगा, कितना भाग ऊपर दिखाई दिया था, दस भाग, और कितना भाग नीचे, नौ भाग, और ऊपर कितना दिखा था, एक भाग। तो एक बटा दस और नौ बटा दस, एक बटा दस, नौ बटा दस, ऐसे याद करेंगे तो काम का याद रहेगा, ऐसे लपेटेंगे तो भैया फंस जाएंगे। हाँ बिल्कुल ठीक है। कौटिल्य बैच लेना है तीन सौ निन्यानवे में दे दो बाबू, समय जो होता है ना बहुत बलवान होता है, समय से मजबूत कोई नहीं होता है, ठीक ना। तो जब थोड़ा इंतजार कीजिए, कोई दिवाली वाली आएगी तो हो सकता है सस्ता हो जाए, ठीक ना। लिखा है किसी माध्यम में तरंग संचरण की दशा में माध्यम के कणों का अधिकतम विस्थापन। एक बार आप फोन कर लीजिए MD Classes के नंबर पे। किसी माध्यम में तरंग संचरण की दशा में माध्यम के कणों में अधिकतम विस्थापन क्या कहलाता है? भैया ये देखो, पानी में पत्थर न, कैसे कहते हैं, पानी में पत्थर न फेंक सांवरिया, हलचल सी मच जाती है। हलचल पानी में मचती है भाई, इसको आयाम कहते हैं। क्या कहते हैं? आयाम। कण का अधिकतम विस्थापन क्या कहलाता है? आयाम कहलाता है। माध्य स्थिति से कण का अधिकतम विस्थापन आयाम कहलाता है। और जो अधिकतम विस्थापन, इसको हम श्रृंग कहते हैं और इसको हम गर्त कहते हैं। तो श्रृंग से श्रृंग की दूरी को तरंग दैर्ध्य कहते हैं। तरंग के द्वारा एक आवर्त काल में, यानी तरंग के द्वारा एक कंपन में चली गई दूरी तरंग दैर्ध्य कहलाती है। आवृत्ति तरंग की पहचान होती है। माध्यम बदलता है लेकिन आवृत्ति नहीं बदलती। माध्यम बदलता है लेकिन आवृत्ति कभी भी नहीं हाँ नहीं बदलती। आवर्त काल क्या है? सेकंड में मापते। एक कंपन में लगा समय, एक, अच्छा बाबू पूरा याद हो गया तारा, एक कंपन में लगा समय। पूछा आवृत्ति का मात्रक क्या है? अब आवृत्ति का मात्रक देखो, फ्रीक्वेंसी को वन अपॉन टी से नापते हैं। टी क्या है? आवर्त काल। कहोगे गुरुजी आवर्त काल तो सेकंड होता है ना, तो यहां पर पर सेकंड होगा और पर सेकंड को ही क्या कहते हैं? हर्ट्ज। यानी ये ऑप्शन सही है, ठीक है। अच्छा, v बराबर एक और फार्मूला होता है f इंटू लेमडा, और v बराबर लेमडा अपन टी, तो ये दोनों फार्मूला रटे रहना, कब कहां से जरूरत पड़ जाए कौन जानता है। एक बार दिल से लाइक करो यार, एकदम। कहते हैं ना कि एक गाना है, वो गाना वो नहीं, वो दूसरा गाना सुनाऊंगा, वो गाना थोड़ा अलग है। हम सांवले हैं तो क्या हुआ दिल वाले हैं, कैसे, कैसे गाना है बाबू थोड़ा बताओ। यांत्रिक तरंगों का संचरण माध्यम के किन गुणों से प्रस्ताव प्रभावित होता है? यांत्रिक तरंग कौन सी होती है? कहोगे गुरुजी एक होती है अनुप्रस्थ तरंग और दूसरी होती है अनुदैर्ध्य तरंग। भैया सुन लो ध्यान से, अनुदैर्ध्य में भी ध है और ध्वनि में भी ध है। अनुदैर्ध्य तरंग का उदाहरण ध्वनि तरंग होता है और अनुदैर्ध्य तरंग के कण की दिशा जो होती है तरंग संचरण की दिशा की ओर होती है। कण की दिशा तरंग संचरण की दिशा के ओर होती है, कण की दिशा तरंग संचरण की दिशा के ओर होती है। और यहां पे सुनो, यहां पर अनुप्रस्थ तरंग जो होती है ना, इसके कण की दिशा जो होती है, कण की दिशा जो होती है तरंग संचरण के लंबवत होती है। तरंग संचरण के क्या होती है? लंबवत।
तरंग संचरण के कहां होती है? लंबवत होती है। तो अनुप्रस्थ तरंग की दिशा होती है तरंग संचरण के लंबवत, अनुदैर्ध्य की होती है तरंग संचरण की ओर। अनुप्रस्थ तरंग की उदाहरण है प्रकाश तरंग। पानी में, जल में, रस्सी में यहां पर दोनों गुण पाया जाएगा। कौन कौन सा? जड़त्व भी और प्रत्यास्था भी, जड़त्व भी प्रत्यास्था भी। मेरी आवाज से विशाल सर नहीं आ रहे, वो तो अलग बात है, वो तो सोमवार को आ रहे एकदम तैयार होके, एकदम टाई बेल्ट लगा के। हाँ, अब मेरी आवाज लता मंगेशकर की है, मतलब क्या चाहते हो, एक भारत रत्न हमको भी मिल जाए। यहां देखो, कह रहे दो उत्तरोत्तर श्रृंग अथवा दो उत्तरोत्तर गर्त के मध्य की दूरी को क्या कहते हैं? दो उत्तरोत्तर श्रृंग और दो उत्तरोत्तर गर्त के बीच की दूरी क्या कहलाती है? तो ध्यान से सुनिए, क्या कहलाती है? तरंग दैर्ध्य कहलाती है। और तरंग दैर्ध्य को हम किससे नापते हैं? लेमडा से, लेमडा से नापते हैं। V बराबर होता है F इंटू लेमडा, यानी लेमडा बराबर होगा V अपान F। Lambda बराबर क्या होगा? V अपान F, ठीक है। हाँ, और यहां पर आवृत्ति जो होती है क्या होती है? हर्ट्ज होती है। आवर्तकाल क्या होता है? सेकंड होता है। आवर्तकाल क्या होता है? सेकंड होता है, ठीक है, याद रखना है। पूछा है यांत्रिक तरंग है, यांत्रिक तरंग किसे कहेंगे हो? जल्दी से बताओ, यांत्रिक तरंग कौन सी है? अभी बताए थे। कहोगे सर जी यांत्रिक तरंग बता दूं, पहले विद्युत चुंबकीय तरंग जानते हो? विद्युत चुंबकीय तरंग यह माध्यम पर निर्भर नहीं करती है। माध्यम, बेटा नोट कर लेना क्लास के साथ, निर्भर नहीं करती है, माध्यम पर निर्भर नहीं करती है। कौन? विद्युत चुंबकीय तरंग। तो क्या होगा भाई इसका ट्रिक, इसका ट्रिक सुन लो भैया। यज्ञ गामा है, एक्स है, ultra visible infra micro radio. क्या है भाई? Gamma X ultra visible infra micro radio. जल्दी से बोलो एक बार फिर से, क्या है? गामा। क्या है? गामा। ये क्या है? एक्स। ये क्या है? पराबैंगनी। अच्छा, पराबैंगनी एक पापा की परी होती है, जानते हो आप लोग? पराबैंगनी री से होता है रीटर, माने पराबैंगनी किरण की खोज किसने की थी? रीटर ने। सुन लो ध्यान से, पराबैंगनी किरण की खोज किसने की थी? रीटर ने। और एक्स किरण की खोज किसने की थी? यहां पे जगह कम पड़ रहा है, थोड़ा आगे बना देता हूं, जगह कम पड़ रहा था बाबू, यहां पे देख लो। यज्ञ बीमर देखो ध्यान से, ये बहुत जबरदस्त ट्रिक है, आपके बहुत काम आने वाला है। यज्ञ बीमर, इधर से इधर जाने पर लेमडा बढ़ता है और इधर से इधर जाने पर आवृत्ति बढ़ती है। क्या बढ़ता है बाबू? आवृत्ति बढ़ती है, मैक्सिमम आवृत्ति इसकी होती है और मैक्सिमम लेमडा उसका होता है। और सुनो, जबरदस्त ट्रिक बताता हूं, सुनो, इसको कहते हैं गामा किरण। बोलो गामा किरण की खोज किसने की थी? ये गामा किरण है, एक क्वेश्चन यहां से उठाना है पक्का, बिल्कुल। एग्जाम के बाद ये ना कहना सर जी बताए नहीं थे। ये देखो, बेकुरेल ने खोज की थी, बेकुरेल ने खोज की थी गामा किरण की खोज। किसने की थी? बेकुरेल ने, याद रखिएगा।
और इसकी फ्रीक्वेंसी यानी आवृत्ति क्या होती है सबसे ज्यादा? इसकी आवृत्ति होती है मैक्सिमम, ठीक है। यहां देखो एक्स किरण की खोज करता जानते हो रांजन, एक्स किरण की खोज करता है रांजन। और हड्डी उड्डी टूट जाती है तो एक्सरे कराते हैं। अच्छा ये पराबैंगनी है, कौन सी किरण है? पराबैंगनी। मैंने कहा था पापा की परी याद रखना या परा याद रखना, री से रीटर होता है, तो पापा का परा याद कर लेना या रीटर याद, हाँ बिल्कुल। यहां पर वी दृश्य तरंग है। अच्छा दृश्य किरण जो है इसमें न्यूटन आता है, क्या आता है बाबू? न्यूटन। अच्छा ये होता अवरक्त किरण, अवरक्त तो आवारा हर्सेल याद रखना, क्या याद रखोगे? आवारा हर्सेल। क्या, क्या याद रखोगे? आवारा हर्सेल, आवारा हर्सेल। और ये देखो एम से होता है सूक्ष्म तरंग, सूक्ष्म तरंग, और आर से होता है रेडियो तरंग, तो रेडियो तरंग के खोज करता है मार्कोनी। और इसके कौन है? हाँ इसके कौन है याद रखिएगा, या बताओ सूक्ष्म तरंग के कौन है? हर्ट्ज है, ठीक ना। यहां पे क्वेश्चन तो छूट ही गया, <laughs> ये होगा अनुदैर्ध्य तरंग कौन होगा? दोनों होंगे, अनुप्रस्थ और अनुदैर्ध्य, ए और बी दोनों होंगे। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। पूछा है पुरुषों की अपेक्षा महिलाओं की आवाज अधिक तीक्ष्ण होती है। पुरुषों की अपेक्षा महिलाओं की आवाज, महिलाएं ज्यादा चिल्लाती हैं आप जानते हैं ना, पुरुषों की अपेक्षा महिलाओं की आवाज अधिक तीक्ष्ण होती है। सुने हैं कि नहीं? बहुत बदनाम है ये लोग आवाजों के लिए। यहां तक कह दिया गया है कि दुनिया का आठवां अजूबा, आठवां अजूबा क्या है? दो महिलाएं एक पास रहे और बिना बात किए रह जाए, ये दुनिया का आठवां अजूबा है। सुना है ना? इसका मतलब है कि फीमेल के आवाज में क्या है? पिच ज्यादा है। पिच ज्यादा है मतलब फ्रीक्वेंसी ज्यादा है। अगर आपसे पूछेगा पिच का मतलब क्या होता है? फ्रीक्वेंसी। अगर किसी फीमेल में, किसी महिला में आवृत्ति ज्यादा है, फ्रीक्वेंसी ज्यादा है, तो पिच ज्यादा होगी, यानी तारत्व ज्यादा होगा। अच्छा गूढ़ता के आधार पर लता मंगेशकर और आशा भोसले की आवाज अलग है। गूढ़ता से आवाज अलग करते हैं, गूढ़ता से आवाज को अलग करते हैं। और एक आता है प्रबलता। लड़के सोच रहे हैं सर जी हमारा भी बता दीजिए कुछ। प्रबलता को आयाम से नापते हैं, प्रबलता को आयाम से नापते हैं। जो फटा हुआ बांस जैसी आवाज होती है ना लड़कों की, वो इसी की वजह से होती है। लड़कों में, मेल में क्या होता है? प्रबलता ज्यादा होता है। मेल में प्रबलता ज्यादा होता है, फीमेल में प्रबलता क्या होता है? कम होता है। और यहां पे क्या है? पिच जो है, मेल में पिच कम होता है और फीमेल में पिच क्या होता है? ज्यादा। मेल में पिच कम, फीमेल में पिच क्या होता है? ज्यादा। यहां पे कह रहा है कि डब्ल्यू एच ओ एक संगठन है, वो कहता है, ध्यान से सुनिएगा, जबरदस्त एनर्जी के साथ जवाब दीजिएगा और लाइक वाइक एकदम, हमको लग रहा है आज लाइक की बटन जो है पूरी तरह से जितना लाइक क्लास के पहले था उतना अभी तक बना हुआ है, एक बार देख लीजिए।
एकदम जबरदस्त। आइए भाई, यहां पे कह रहा है कि WHO कहता है कि मानव के लिए सबसे उपयुक्त ध्वनि क्या है? तो WHO के अनुसार इनकी बात सुनिए, पूरा कोरोना हो गया, आज तक ये चाइना के ऊपर एक आरोप नहीं लगा पाए WHO वाले, समझ रहे हो कि नहीं? तो 35 डेसिबल कब होना चाहिए? रात में, और दिन में कितना होना चाहिए? 45 डेसिबल। पूछा है विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार मानव के लिए सबसे उपयुक्त ध्वनि कौन सी है? तो 40 से 50 डेसिबल के बीच की ही आएगी। 50 डेसिबल से ज्यादा, 45 डेसिबल से ज्यादा शोर है, 50 तो ऐसे ही शोर हो जाएगा, 30 डेसिबल नहीं। सही जवाब क्या हो जाएगा? 35 और 40 के बीच में। ठीक है, यहां देखिएगा, एक कह रहा है यदि सितार और बांसुरी पर एक ही स्वर बजाया जाए तो उनसे हाँ उत्पन्न ध्वनि को भेद कैसे करते हैं? बताइए कैसे करते हैं? मैंने कहा दो ध्वनि हो, उसको कैसे अलग करोगे, किस आधार पे करोगे? बिल्कुल <laughs> ट्रेडो साहब को मत बुलाओ, छोड़ दो। चलो बताओ भाई इसमें क्या होगा, क्या होगा भाई? मैंने आपसे क्या कहा था? गूढ़ता के आधार पे। गूढ़ता क्या होता है? क्वालिटी फैक्टर होती है। गूढ़ता क्या होता है? Quality factor. इसी आधार पर आवाज को अलग करते हैं। आवाज की भिन्नता किस आधार पर अलग की जाती है? गूढ़ता के आधार पे। दो लोगों की आवाज की अलग अलग मिठास होती है। पूछा है 100 डेसिबल की ध्वनि। अच्छा पहले ही बताओ, एक होता है संगीत, एक होता है संगीत, और एक होता है संगीत होता है, और एक होता है शोर। शोर तो संगीत का मतलब यह होता है व्यवस्थित ध्वनि को संगीत कहते हैं। अगर कहीं पर व्यवस्थित ध्वनि हो तो यह संगीत है। व्यवस्थित ध्वनि क्या है? संगीत। अव्यवस्थित ध्वनि क्या है? अव्यवस्थित ध्वनि क्या है? ये शोर है। तो अव्यवस्थित ध्वनि शोर है, अव्यवस्थित ध्वनि क्या है? संगीत। तो जो यंत्र चलता है ना, भोपू वोपू बजता है शोर और करने के लिए, सामान्य आवाज तो 20 डेसिबल है, सुनाई भर देने वाली 10 डेसिबल के करीब होगी, शोर शराबे वाले गली की आवाज भी 50-60 डेसिबल होगी। यहां पर यंत्र है और जबरदस्त एनर्जी आज दिख रही है आप लोगों की। अब लग रहा है <laughs> ये देखो, उच्च तापों की माप किससे की जाती? उच्च ताप, उच्च ताप की माप कैसे करते हैं? वैसे आप जानते हैं तापमापी जो होती है, तापमापी अलग अलग प्रकार आपने तापमापी में जाना है। डिग्री सेंटीग्रेड में 100 खाने होते हैं, लेकिन डिग्री फारेनहाइट में 32 से शुरुआत होता है, 212 तक जाता है, तो 180 खाने होते हैं। तो सेंटीग्रेड को फारेनहाइट में इस इस तरीके से बदलते हैं। याद है, यहां पर पूर्ण विकिरण तापमापी जो होती है ना, ये सबसे ज्यादा तापमान को मापती है। सबसे ज्यादा तापमान को कौन मापती है? ये विकिरण वाली। प्लेटिनम वाली भी उच्च ताप को मापती है।
ये भी उच्च ताप को मापती है, लेकिन सबसे ज्यादा उच्च ताप को मापने वाली विकिरण होगी। अब कहोगे सर जी विकिरण वाला, अरे कोविड में देख नहीं रहे थे, कोविड में जाते थे ऐसे गोली मारते थे लोग, ऐसे हाथ लेके टेम्परेचर नापते थे, किसी के सिर पे टेम्परेचर नापते थे। आप सोचते थे हे भगवान टेम्परेचर मत आ जाए, नहीं तो टेम्परेचर नोट करके बाहर बाहर कर देगा। अरे कोरोना का समय था वो। आप लोग कोरोना के समय के बाद वाले हैं कि कोरोना के पहले वाले हैं? कोरोना के पहले वाले हैं ना। लिखा है किस ताप पर सेल्सियस और फ़ारेनहाइट ताप पैमाना एक समान रहता है? कौन सा ऐसा तापमान है? कोरोना के बाद वाले हैं। अच्छा ये बताओ क्या होगा? तो यहां देखो डिग्री सेंटीग्रेड बटा सौ और डिग्री फारेनहाइट माइनस बत्तीस बटा एक सौ अस्सी, इन दोनों के जगह पे एक्स रख देना। क्या रख देना? एक्स। और रख के निकाल लोगे तो जानते हो क्या आएगा? आएगा कितना? माइनस चालीस। अच्छा माइनस चालीस डिग्री सेंटीग्रेड के जगह पर माइनस चालीस डिग्री फारेनहाइट भी देगा तो भी चलेगा, दोनों बराबर। हाँ एकदम। पूछा है सूर्य का प्रकाश पृथ्वी के सतह तक पहुंचने पर कितना समय लेता है? अच्छा अगर हम पूछ दे पलायन वेग कितना होता है, पलायन वेग कहोगे सर किसका? तो पृथ्वी का। पृथ्वी का पलायन वेग कितना होता है भाई? पृथ्वी का पलायन वेग कितना होता है कौन बताएगा? पृथ्वी का पलायन वेग ग्यारह दशमलव दो, बहुत बढ़िया, किलोमीटर पर सेकेंड। ए बाबू, ए बाबू प्लीज प्लीज ध्यान देना, ये मत भूलना। मात्रक अगर भूल गए ना तो सारा काम तबाह हो जाएगा, मात्रक मत भूलना। और सुनो, अगर कह दे चंद्रमा का पलायन वेग तो क्या कहोगे? चंद्रमा का पलायन वेग याद है? चंदा मामा दूर के पुआ पकाए। चलिए जल्दी आइए, दो दशमलव चार किलोमीटर पर सेकेंड, ये चंद्रमा का पलायन वेग है, चंद्रमा का है। और आप जानते हैं चंद्रमा पर भार निकालना हो तो पृथ्वी पर भार निकालकर छह से भाग दे दीजिएगा। चंद्रमा पर, अच्छा पृथ्वी पर कोई छह सौ न्यूटन है, जैसे ये गोलू भाई हैं, गोलू भाई ये कौन है? गोलू भाई है। गोलू भाई पृथ्वी पर 600, पृथ्वी पर कितने न्यूटन के? 600 न्यूटन के हैं। तो चंद्रमा पर द्रव्यमान बताइए, इनका चंद्रमा पर द्रव्यमान कितना होगा बताइए। कहेंगे सर जी ये वाला सवाल कितना होगा? आठ दशमलव पांच होगा ना। सोच के बताइएगा बाबू, ये अंदाजा लगाने वाला क्लास नहीं है, अंदाजा मत लगाइएगा।
एक कह रहा है सर जी 600 न्यूटन रहेगा, वही कहां से रहेगा? पृथ्वी पर द्रव्यमान कैसे निकालोगे? W बराबर होता है mg, तो m बराबर होगा 600 बटा दस, जीरो से जीरो साठ किलो। तो 60 किलो चंद्रमा पर भी रहेगा और 60 किलो पृथ्वी पर भी रहेगा। नहीं समझ पाए, नहीं समझ पाए, एकदम नहीं समझे आप, नहीं समझे आप, अनर्थ हो चुका है। रुक जाइए, रुक जाइए, अब ज्यादा गलती ना कीजिए, नहीं तो कोई देख रहा होगा वो कहेगा कि भैया सब गलत दे रहे हैं। रुक जाओ, थोड़ा रुक जाओ। पृथ्वी पर भार कितना था? तो पृथ्वी पर भार था 600 न्यूटन। चंद्रमा पर जाएगा ना तो चंद्रमा पर 600 में 6 से भाग दे देंगे तो भार हो जाएगा 100 न्यूटन। तो जो पूरा छाप रहे थे वो भार छाप रहे थे। हम क्या पूछ रहे हैं? द्रव्यमान। द्रव्यमान कैसे निकालते हैं? तो m बराबर W अपान G, तो W अपान G यानी 600 बटा दस, दस मान लो, तो यहां पे 60 किलो। तो द्रव्यमान सेम रहेगा। चंद्रमा पर द्रव्यमान कितना रहेगा? तो ये रहेगा आपका 60 किलो। द्रव्यमान समान रहेगा, भार तो बदल जाएगा, आप 100 नहीं होगा। पूरा छाप दिया, ऊपर से नीचे तक एक ही जवाब आया है, थोड़ा भी नहीं रुक रहे थे। कह रहे अरे सर ये तो पता है, ये हलवा सवाल है, हो गया। चलिए, तो गोलू भाई कितने किलो के हैं? 60 किलो के। गोलू भाई को थोड़ा खिलाया पिलाया जाएगा। चलिए आगे चलते हैं। चंद्रमा से पृथ्वी तक प्रकाश को आने में कितना समय लगता है? ये कमेंट सेक्शन में बताएंगे। ये जवाब कमेंट सेक्शन में बताएंगे क्या? 2.5 रहने दे, आप बता दीजिएगा, सभी लोग बता दीजिएगा, ठीक है। 2.5 या 2.4, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। कितना होगा? आधा लोग 2.5 बता रहे हैं, तो 2.5 या 1.28 ये होगा। आज ठान लिए हो क्या? पूछा है प्रकाश की चाल किसके मध्य जाते हुए सबसे न्यूनतम होगी? प्रकाश की चाल कहां से जाएगी तो सबसे कम होगी, कौन बताएगा? ये बहादुर, यहां पे पता चलेगा। कैसे बताओगे? कहोगे सर जी कुछ तो जुगाड़ बताइए। देखो बताते हैं। इधर अपवर्तनांक होता है, अपवर्तनांक का प्रकाश की चाल निर्वात में ये है और ये है किसी माध्यम में चाल, तो माध्यम के चाल के साथ प्रकाश का व्युत्क्रमानुपाती संबंध है, यानी mu is inversely proportional to v, जिसका म्यू ज्यादा होगा उसका v कम होगा। तो कांच का म्यू कितना होता है? कांच का म्यू होता है 1.5, जल का होता है 1.33, वायु का होता है 1, और निर्वात का भी मान लेते हैं 1 या 0, ठीक है। अब यहां पर क्या करोगे?
किसका पूछा है? न्यूनतम पूछा है, तो जिसमें म्यू मैक्सिमम होगा उसी में वी मिनिमम होगा। तो म्यू मैक्सिमम किसमें है? कांच, ठीक ना, शीशा हो या दिल हो, देखो कांच, आखिरकार कांच में क्या हो गया? वेग कम हो गया, तो यहां पे मिनिमम हो जाएगा। तीन गुणे दस की घात आठ और डेढ़ से भाग दे दिया, दो गुणे दस की घात आठ मीटर पर सेकंड, ये आ जाएगा। तो सही जवाब क्या आ जाएगा? कांच आ जाएगा। कोई डाउट? कोई डाउट तो नहीं है। पूछा है किसी अर्धचालक को गर्म करने पे, ये क्वेश्चन बेटा ये महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के, के बारे में अगर कहे तो यही क्वेश्चन है। ये कहोगे सर इसमें क्या खासियत है? तो किसी अर्धचालक को गर्म करने पर उसका प्रतिरोध क्या होता है? अब ध्यान से सुनिएगा, ध्यान से ये सुनिएगा, अगर हम प्रतिरोध की बात करें, प्रतिरोध, तो प्रतिरोध या तो हम बात करें चालक का, या तो हम बात करें अर्धचालक का। चालक की बात करें या अर्धचालक की, तो हम क्या कहेंगे? प्रतिरोध कब, अब देखिए ध्यान से, अगर यहां पर हम कहें कि तापमान बढ़ जाता है, अगर किसी का तापमान बढ़ जाए तो उस चालक का प्रतिरोध क्या होगा? तापमान के बढ़ने से चालक का प्रतिरोध घटता है, चालक का प्रतिरोध बढ़ता है, चालक का प्रतिरोध क्या होता है? बढ़ता है, जबकि अर्धचालक का प्रतिरोध क्या होता है? घटता है। कैसे पता है? क्योंकि यहां पर बॉन्ड टूट जाता है, बॉन्ड क्या हो जाता है? टूट जाता है। तो बॉन्ड टूट जाता है, तो किसी अर्धचालक को गर्म करने पर उसका प्रतिरोध क्या होता है? घटता है। ये अचालक लिखा होता तो बढ़ता। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, किसी दिन परेशान करके रख देगा। अब ये देखिए, ये एकदम परिभाषा दिया हुआ है, लक्ष्य बैच में पढ़ाए थे। विद्युत क्षेत्र में एकांक धनावेश पर कार्य करने वाले आकर्षण या प्रतिकर्षण बल को क्या कहते हैं? एकांक धनावेश अगर नहीं दिया होता तो ये कूलाम के नियम से जुड़ जाता, लेकिन एकांक धनावेश दे देने पर एक फार्मूला अगर याद आ गया हो तो भैया आज की क्लास फिर उसी ऊंचाई पे जाने वाली है। V बराबर W अपान Q, और W क्या है? कार्य है, Q क्या है? आवेश है। Q क्या है बाबू? आवेश है। तो किसी एकांक आवेश पर जो कार्य किया जाता है वही विभवांतर होता है। तो यहां पर सही जवाब विभवांतर आप लेंगे, ठीक है ना। जबकि विद्युत क्षेत्र के बारे में अगर हम कहें तो विद्युत क्षेत्र क्या होता है? फोर्स अपान चार्ज, मात्रक होता है न्यूटन पर कूलाम, याद रखिएगा। विद्युत क्षेत्र की तीव्रता पूछा है, यही है विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। विद्युत क्षेत्र की तीव्रता यह है मेनली, आज क्षेत्र मतलब एक एरिया होता है। विद्युत क्षेत्र का मतलब क्या होता है? एक एरिया होता है।
ठीक है, चलिए एक बच्चा कह रहा सर जी बीएससी के लिए क्लास सही रहेगा, बीएससी माने बीएसएससी के लिए क्लास सफिशिएंट है क्या? मैंने क्या समझ रहे हो, हम लोग एकदम अनपढ़ हैं क्या? हम लोग भी तो बीएसएससी की तैयारी कर रहे हैं भाई। तो इस सवाल का क्या मतलब है? अगर तुम्हें कुछ आता हो तो तुम ही शुरू कर दो, क्या मतलब है पूछने का? पूछा है विद्युत के सर्वोत्तम सुचालक व कुचालक कौन है? विद्युत के सर्वोत्तम सुचालक और कुचालक कौन है? तो सबसे अच्छा सुचालक कौन है भाई? सुचालक, गुड कंडक्टर कौन है? गुड कंडक्टर, तो गुड कंडक्टर कौन है? तो आप कहेंगे सर जी बचपन में एक मास्टर साहब थे, बड़ी मारे थे, उस दिन जितना याद जीवन में हुआ ना उसके बाद कभी हुआ ही नहीं। एक मुक्का गिरा था वहीं जमीन पे बैठ गए तो उठा नहीं जा रहा था, पूरा क्लास घर चला गया। तो गुड कंडक्टर उसी दिन तो हमको याद हुआ था। चांदी पहले नंबर पर चांदी, दूसरे पर कॉपर, तीसरे पर एल्यूमिनियम। यानी एक आंसर आपका हो गया चांदी, एक ऑप्शन हो गया चांदी चांदी, ये दोनों कट गए। अब आप देखिएगा चांदी के साथ सोना है और यहां सीसा है, तो ए ऑप्शन होगा। सीसा हो या दिल हो, तो सीसा जो है ना ये न अच्छा चालक नहीं, खराब चालक है, तभी तो टूटता है। और ये सोना को देखो, सर्वाधिक आघात वर्ध, हाँ इसको कहते हैं सर्वाधिक आघात वर्धनीय। क्या कहते हैं बाबू? सर्वाधिक आघात वर्धनीय, या इसी को कहते हैं सर्वाधिक तन्य। क्या कहते हैं? सर्वाधिक तन्य। और यही सोना है जिसको हम कैरेटोमीटर से मापते हैं, कैरेटोमीटर से 100% शुद्ध सोना, 100% शुद्ध सोना क्या होता है भाई? 24, हाँ सौ, चौबीस कैरेट सोना क्या होता है? 100% शुद्ध। अच्छा 18 कैरेट सोना कितना परसेंट होता है? 18 कैरेट, 18 कैरेट कितना होता है भाई बता दो। चलिए एक सवाल और आपसे है, ये सवाल एकदम सेम कल की क्लास में आया था, ये आज मैं नहीं बताने वाला, ये आप आज बताएंगे। पूछा हुआ है कि मेंस्ट्रुएशन साइकिल स्त्रियों में रजोनिवृत्ति के पश्चात किस हार्मोन का उत्पादन नहीं होता? एकदम कल का सवाल है, बताइए क्या होगा? 75%, एकदम मेरे लाल, एकदम जबरदस्त। इसका जवाब तो एकदम सही दिए हो यार, इसका जवाब दो, क्या होगा? सी, प्रोजेस्ट्रॉन। अच्छा यही प्रेगनेंसी को टर्मिनेट कराता है। और टेस्टोस्टेरोन मेल सेक्स हार्मोन है, थायरॉक्सिन वो आप घेघा वाला रोग हार्मोन है, जानते ही हो। अच्छा एक हार्मोन यहां पर आया है, एक हार्मोन नहीं एक क्वेश्चन, दो तीन क्वेश्चन छोड़ना पड़ा, लग रहा था पुराना वाला है। चलिए ये क्वेश्चन बताओ, ये क्वेश्चन देखो, ये चार सवाल है, एक नहीं है। और इसको कॉपी पे नोट कर लेना, इंपॉर्टेंट लिख दे रहे हैं। कॉपी जो बनाए हो ना यूट्यूब के लिए, यूट्यूब के लिए कॉपी बनाए हो ना, साइंस ऊपर लिखे होगे, उसमें देखो अमीबा अपना एक कोशिका का जीव, एक कोशिका, एकदम छोटू सा जीव है, एकदम छोटू सा जीव है वो। अब ई अमीबा, अमीबा के पास स्यूडोपोडिया है, अमीबा के पास स्यूडोपोडिया है, है ना, न्यूक्लियस है, कंट्रेक्टाइल वैक्यूल है। तो ये किससे करेगा उत्सर्जन? त्वचा से। केचुआ किससे करेगा? अब देखो आराम से देखो, अंग्रेजी वाले में देखो, यहां देखो, मेलपीजियन ट्यूब्यूल से कौन करता है? केचुआ करता है, मेलपीजियन ट्यूब्यूल से। अब दो बचे, तो एक का तीसरा एक ही बार में काम हो जाएगा का हो? देखो, अच्छा एक मिनट रुको, इसमें कुछ यहां देखो झींगा मछली का मैं अलग कर दे रहा हूं, यहां पे थोड़ा अलग दिख रहा है, यहां पर शुद्ध हिंदी इस्तेमाल कर लिया है। झींगा मछली में पाया जाता है ग्रीन ग्लैंड, झींगा मछली में। आर्थ्रोपोडा में जो होता है ना ट्रैकिया पाए जाते हैं, ट्रैकिया, ये ट्रैकिया के द्वारा ट्रैकियल्स पाई जाती है उसी के द्वारा, ठीक ना। उत्सर्जिकाएं जिसको हम कह, यहां पर देखिएगा ध्यान से, आर्थ्रोपोडा में पाए जाते हैं मेल्फिजियन ट्यूब्यूल्स की कहानी है, ठीक है। और यहां पर देखिएगा झींगा मछली का क्या है, और यहां पे अमीबा जो है त्वचा है, एक बच रहा है केचुआ, केचुआ का क्या है भाई? उत्सर्जिकाएं, केचुआ का उत्सर्जिकाएं। ये शुद्ध हिंदी ले लिया है। यहां पे मैं आपको कुछ और बता देता हूं, बढ़िया सुन लो। प्लेटी हेलमेंथीज में क्या पाया जाता है? तो प्लेटी हेलमेंथीज में याद रखना फ्लेम सेल पाई जाती है, ज्वाला कोशिका पाई जाती है। क्या पाई जाती है? ज्वाला कोशिका, फ्लेम सेल। अच्छा हम कहते हैं बिच्छू, बिच्छू में क्या पाया जाता है? तो बिच्छू में बुक लंग्स पाए जाते हैं। क्या पाए जाते हैं? बुक लंग्स, ये ध्यान पे रखिएगा। मैं फिर से बोल रहा हूं, यहां पे जो लिखा हुआ है इसको मैं इंग्लिश में वर्जन थोड़ा, यहां का इंग्लिश वर्जन गड़बड़ हुआ है, ठीक ना, इंग्लिश वर्जन गड़बड़ हुआ है तो मैं इसको मैं फिर से बता देता हूं, इसका इंग्लिश वर्जन गड़बड़, तो यहां पे देख लीजिए। अगर हम कह दे एनीलिडा, एनीलिडा का मतलब होता है केचुआ, एनीलिडा का मतलब क्या हो गया? केचुआ। तो केचुआ में पाया जाता है नेफ्रीडिया, केचुआ में क्या पाया जाता है बाबू? नेफ्रीडिया पाई जाती है, ठीक है, याद रहेगा।
केचुआ में क्या पाई जाती है? नेफ्रीडिया। अब यही केचुआ था जिसको उत्सर्जिकाएं कहे थे। नेफ्रीडिया के हिंदी क्या है? उत्सर्जिकाएं, लेकिन यहां पर अंग्रेजी में इमिशन दे दिया है, ये गलती हुई है, ठीक है। इसी को हम उत्सर्जिकाएं कहते हैं। जब हिंदी से अंग्रेजी में गए तो यहां पर गलत इंग्लिश ट्रांसमिशन, गलत इंग्लिश ट्रांसफॉर्मेशन था यहाँ पे। एनिलिडा के अलावा जब झींगा मछली पे गए तो झींगा मछली में कैसी ग्लैंड पाई गई? Green gland. झींगा मछली में कैसी ग्लैंड पाई गई? Green gland. और आपके में क्या दिया हुआ था? अमीबा दिया था। अमीबा में त्वचा होता है। अमीबा में क्या होता है? त्वचा। तो अमीबा में क्या होता है बेटा? त्वचा होता है। अमीबा किसके द्वारा करेगा? त्वचा के द्वारा। क्लियर है? हाँ, चलिए ये हो जाएगा। पूछा है कि सबसे अधिक विषैला पदार्थ कौन है? सबसे अधिक विषैला पदार्थ कौन है? देखिएगा तो यहां पे चार ऑप्शन दिया है। जो जलीय जीव होते हैं ना, जलीय जीव, जो भी जलीय जीव होते हैं वही सबसे अधिक विषैले पदार्थ का उत्सर्जन करेंगे। जलीय जीव किसका उत्सर्जन करते हैं? अमोनिया का। तो जलीय जीव अमोनिया का उत्सर्जन करते हैं, इसीलिए इनको अमोनोटेलिक बोलते हैं। अमोनिया का उत्सर्जन करते हैं, अमोनिया का। लेकिन अगर हम कहें सरीसृप, सरीसृप मतलब जो रेंग कर चलता है, या हम कह दे जो कीट है, या जो हम कह दे चिड़िया है, ये तीनों एक ही चीज का उत्सर्जन करती है, ये तीनों, उसको हम कहते हैं यूरिक अम्ल। ये तीनों यूरिक अम्ल का उत्सर्जन करती हैं। और जब हम बात करते हैं मनुष्य की, स्तनधारी, या हम बात करते हैं उभयचर की, उभयचर की, तो ये दोनों उत्सर्जन करते हैं, जानते हैं किसका? यूरिया का। अब यहां से क्वेश्चन बनाइएगा, सबसे ज्यादा हानिकारक कौन है? अमोनिया है। तो सबसे ज्यादा हानिकारक कौन है बाबू इसमें? अमोनिया है, अमोनिया है। और जो अमोनिया का उत्सर्जन करता है उसको अमोनोटेलिक कहते हैं। अमोनिया का उत्सर्जन जो करता है उसको अमोनोटेलिक। जो यूरिया, यूरी, यूरिक अम्ल का उत्सर्जन करेगा उसको यूरिकोटेलिक कहते हैं, और जो यूरिया का करेगा उसको यूरियोटेलिक कहते हैं। तो यूरियोटेलिक यूरिया का उत्सर्जन करते हैं, यूरिकोटेलिक यूरिक अम्ल का, और अमोनोटेलिक अमोनिया का उत्सर्जन करते हैं। ठीक है, हाँ एक सवाल और देखिए, बड़ा अलग सवाल है ये तो। हाँ बिल्कुल पूछा है, एक वयस्क या स्वस्थ मनुष्य द्वारा एक दिन में कितना यूरिन का उत्सर्जन होता है, कौन बताएगा? तो एक बात देखिए, सबसे पहले अगर हम कह दें किडनी कितने, किडनी का वजन कितना होता है, कौन बताएगा? किडनी का वजन कितना होता है, किडनी का आकार कितना होता है और किडनी की संख्या कितनी होती है? तो ये मैं बता दे रहा हूं, आसान है ना। किडनी की संख्या दो होती है। किड, हाँ, किडनी का वजन कितना होता है भाई? एक किडनी का वजन डेढ़ किलो नहीं होगा, चार ग्राम लिख रहा है एक, एक सौ चालीस ग्राम। किडनी का वजन कितना हो जाएगा? एक सौ चालीस ग्राम। संख्या दो है, वजन ऊपर है बाबू। यहां पर आपसे कह रहा है, क्या कह रहा है? आकार कैसा है? बीन शेप का, सेम के बीज के जैसा आकार है। कैसा आकार है? सेम के बीज के जैसा। अब सुनो, इसी किडनी की जो संरचनात्मक इकाई है ना, संरचनात्मक इकाई क्या कहलाती है? तो इस किडनी की संरचनात्मक इकाई को हम कहते हैं नेफ्रॉन। क्या कहते हैं? नेफ्रॉन। और एक किडनी में डेढ़ मिलियन नेफ्रॉन पाए जाते हैं। एक किडनी में कितने नेफ्रॉन पाए जाते हैं? डेढ़ मिलियन। और एक दिन में डेढ़ लीटर, एक दिन में कितना? डेढ़ लीटर यूरिन का उत्सर्जन होता है, डेढ़ लीटर। और ग्लोमेरुलस फिल्ट्रेशन रेट कितना ब्लड क्षमता है? एक सौ अस्सी लीटर। इस एक सौ अस्सी लीटर किडनी में ब्लड, हाँ, क्षमता है, लेकिन डेढ़ लीटर यूरिन का उत्सर्जन होता है। बाकी का क्या होता है? पुनः अवशोषण। बाकी का क्या होता है? पुनः अवशोषण। याद रखिएगा, यूरिन का रंग हल्का पीला क्यों होता है? कमेंट सेक्शन में बताइए, यूरिन का रंग हल्का पीला क्यों होता है? कौन बताएगा? हल्का पीला कौन होता है? यूरोक्रोम वर्णक के कारण। किसके कारण होता है? यूरोक्रोम वर्णक के कारण। हाँ, हल्का, बहुत बढ़िया। <laughs> ये सवाल देखिए, फ्यूज तार किससे बना होता है? जैसे अगर हम कह दें कि एक फ्यूज वायर है और इसके ऊपर लिखा है बारह एम्पियर, इसके ऊपर क्या लिखा है? बारह एम्पियर, तो यह अपने से होकर कितने एम्पियर की धारा को प्रवाहित करने देगा? ये अपने से ऊपर कितने एम्पियर के धारा को प्रवाहित करने देगा? थोड़ा जवाब बताइएगा। चलिए जल्दी से जवाब बताइएगा। यहां पर क्या करेंगे? बारह एम्पियर लिखा है तो मैक्सिमम जो करंट जाएगा बारह एम्पियर। अगर चौदह एम्पियर का करंट है तो ये ओपन सर्किट हो जाएगा, धारा नहीं जाएगी, धारा नहीं जाएगी। और फ्यूज वायर किससे बना होता है? तो टीन और सीसा से। अच्छा, प्रेस का ये बताओ, आयरन या हीटर में, आयरन या हीटर में फिलामेंट किसका होता है? बल्ब में फिलामेंट किसका होता है?
आयरन और हीटर में फिलामेंट किसका होता है? नाइक्रोम। नाइक्रोम नाइक्रोम क्या करता है? जो धारा आती है उसको रोकता है, और रोकता है तो वहां से हीट निकलता है। बल्ब में टंगस्टन होता है, ये हीट तो नहीं प्रोड्यूस कराता है, कम कराता है, लेकिन ये निकिल प्लस क्रोमियम, इसी को कहते हैं नाइक्रोम। क्या कहते हैं? <coughs> नाइक्रोम। सोना किसमें घुलनशील है? कौन बताएगा? बहुत बढ़िया, ये जवाब दो, सोना किसमें घुलनशील है? सोना, तो सोना के बारे में आप जानते हैं, गोल्ड जो है अम्लराज में घुलनशील है। अम्लराज क्या होता है बेटा? एक्वारेजिया कहते हैं। एक्वारेजिया कैसे बनाते हैं? इसका सही जवाब डी होगा, सी कहां से लगा रहे हो? डी ऑप्शन होगा, बोथ नहीं होगा। एक्वारेजिया क्या है? देखो आज के क्वेश्चन आपके लिए थोड़े कठिन लग रहे हैं, तो आज जो है आप एकदम आज के नोट्स को बनाइएगा। तीन संबंध एक, ये अनुपात होता है अम्लराज का। और इसमें जो नोबेल धातु होते हैं, जो सोना होता है, जो प्लेटिनम होता है, ये पूरी तरह से घुल जाते हैं, रिएक्शन कर जाते हैं। <coughs> क्लियर है? क्या कंफ्यूज हो गया बाबू? अब सही हो गया काम, क्लियर? कितने लोगों को समझ में आ गया? मजा आ गया कि नहीं? एक बार बताओ, मजा आया? मजा आया कि नहीं आया? बेकिंग सोडा पूछा है, वो खाने वाला सोडा, सोडियम बाइकार्बोनेट। क्या पूछा है? सोडियम बाइकार्ब, मजा आ गया एकदम, बहुत बढ़िया। सोडियम बाइकार्बोनेट एंटा एसिड के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। पेट में एसिडिटी ज्यादा हो जाए तो थोड़ा सा खा लो, प्रति अम्ल के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। कह रहा असत्य कथन चुनिए, प्रति अम्ल के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। दूसरी बात कह रहा है आग बुझाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, आग बुझाने के लिए, यानी एक तरह से अग्निशामक का भी कार्य करता है। यह भोजन के पकाने की प्रक्रिया को तीव्रतर करने के लिए मिलाया जाता है। आमाशय में अम्ल के आधिक्य को कम करता है। ये दोनों तो सही हो गए। अब बचा यह एक संक्षारी क्षारक है, किसका चुनोगे? ये देखो भोजन में समोसा वमोसा में क्यों डालते हैं? जल्दी पका देगा। तो ए ऑप्शन इसका गलत है, ए ऑप्शन गलत है। जिंक सल्फेट, अच्छा जिंक, जिंक को वजन याद रखना, सुनो वजन याद रखोगे, व से होता है व्हाइट और जन होता है जिंक, तो जो जिंक सल्फेट होता है उसको व्हाइट विट्राल कहते हैं, व्हाइट विट्राल। अच्छा फिगर याद रखोगे, फिगर तो गर से ग्रीन होता है और फी से आयरन, तो आयरन सल्फेट को हम ग्रीन विट्राल कहते हैं। आयरन सल्फेट को हम क्या कहते हैं? Green vitriol. Copper sulphate को हम क्या कहते हैं? ब्लू विट्राल। बड़ी अच्छा पॉइंट है, बहुत अच्छा पॉइंट है। यहां देखिएगा <clears throat> खरपतवार नाशी कौन है? तो टू फोर डी, खरपतवार नाशी, टू फोर डी को हम खरपतवार नाशी कहते हैं। और इसका सही जवाब कवकनाशी है। सही जवाब क्या है भाई? कवकनाशी है। क्या नहीं दिख रहा है वो? आइए अगले सवाल के तरफ। आवर्त सारणी में वर्ग और आवर्त की कुल संख्या कितनी है? आधुनिक आवर्त सारणी की बात हो रही है। एक बार थोड़ी एनर्जी दिखाइए और थोड़ा दिल से लाइक कीजिए भाई। लग रहा है कि आपसे ज्यादा हम ही को एनर्जी है। बिहार पुलिस की वर्दी जिस दिन कंधे पे सजेगी और बिल्कुल एकदम बढ़िया से कैप पहन के जिस दिन एकदम मचल के चलेंगे ना, जितने जो दुश्मन है वैसे ही जल जल मरेंगे। तो यहां देखिएगा, पूछा आधुनिक आवर्त सारणी, तो आधुनिक आवर्त सारणी परमाणु क्रमांक पर आधारित है। किस पर आधारित है वो? परमाणु क्रमांक पर। और परमाणु क्रमांक की खोज किसने की थी? मोजले। किसने की थी? मोजले। और याद रखना कि इसमें आवर्त की कुल संख्या कितनी है? सात। और वर्गों की कुल संख्या कितनी है? अट्ठारह। तो यहां पर पहले पूछा है वर्ग कितने हैं? अट्ठारह। आवर्त कितने हैं? सात। वर्ग कितने हैं? अट्ठारह और आवर्त कितने हैं? सात। ऑप्शन नंबर एक। क्लियर हुआ कि नहीं? तो एक बार जोरदार थोड़ा लाइक वाइक करो यार, बिल्कुल एनर्जी के साथ बने रहिएगा। एक क्वेश्चन सर जी समझ में नहीं, कौन सा क्वेश्चन नहीं समझ में आया? पूछ लो भाई, कहाँ माने सवाल लेकर कहाँ जाओगे, अभी पूछो यार। आवर्त सारणी का लंबा रूप किस पर निर्भर है? एक और आवर्त सारणी है जिसको हम कहते हैं long form of periodic table. तो अच्छा रुपेश जी पूछा है आवर्त सारणी का जो लंबा रूप है, देखो लंबा रूप है वह किस पर निर्भर करता है? वो परमाणु क्रमांक पर। किस पर? परमाणु क्रमांक पर। अच्छा, परमाणु क्रमांक किसके बराबर होता है? प्रोटॉन क्या प्रोटॉन किसके? इलेक्ट्रॉन के। ये क्या होता है? प्रोटॉन। और ये क्या होता है? इलेक्ट्रॉन। ये सब आपस में बराबर है, लेकिन द्रव्यमान संख्या किसके? इकतीस वाला समझ में नहीं आया। अच्छा ठीक है, इकतीस वाला कौन सा सवाल था वो नहीं समझ में आया। आधुनिक आवर्त सारणी में कितने ग्रुप पाए जाते हैं पगले? आधुनिक आवर्त सारणी में ग्रुप की संख्या अठारह है और पीरियड की संख्या सात है। यही तो पूछा है, ग्रुप की संख्या कितनी है और पीरियड की संख्या कितनी है, यही तो पूछा। इसमें क्या सोच रहे हो, ये तो याद करने वाला है पगले। वो वाला कहानी नहीं सुनाए थे, एक अनपढ़ आदमी चला गया था दुकान पे और बैठ के अपना चश्मा बनवा रहा था। वो कह रहा था पढ़ो क्या लिखा हुआ है, पढ़ो। वो उसको पढ़ना तो आता ही नहीं था, तो कह रहा था कि नहीं, वो बार बार लेंस बदले और बार बार कहेगा हमको कुछ समझ में नहीं आ रहा है, कुछ समझ में नहीं आ रहा है। तो लास्ट में पूछा भैया पढ़ना आता है कि नहीं तुमको? तो पहले तो रटे तो हो नहीं आधुनिक आवर्त सारणी, कह रहे हो सर जी समझ में नहीं आ रहा है। तो समझ में कैसे आएगा? उत्कृष्ट गैस को देखो, पहला जो ग्रुप है ना, पहले ग्रुप में हम क्या रखते हैं? क्षारीय धातु। तो पहले ग्रुप में हम रखते हैं क्षारीय धातु को।
अच्छा, सेकंड ग्रुप में क्या रखते हैं? तो क्षारीय मृदा धातु को सेकंड में रखते हैं, क्षारीय मृदा धातु को। अच्छा, सेवेंटींथ में क्या रखते हैं? हैलोजन को। अच्छा, एटीन्थ में क्या रखते हैं? उत्कृष्ट गैस को, उत्कृष्ट गैस को। तो यही तो पूछा है, उत्कृष्ट गैस है कि नहीं। चलिए आइए आगे, निम्नलिखित में से सही कथन चुनिए। इसमें से कौन सा कथन सही है? चार ब्लॉक होते हैं, S block, P block, D block, F block. एकदम थोड़ी एनर्जी देखिएगा। <laughs> चार ब्लॉक पाए जाते हैं, एस ब्लॉक, पी ब्लॉक। तो एस ब्लॉक में क्या होता है? वन और टू। पी ब्लॉक में क्या होता है? तेरह से अठारह। सही है, सब सही है लग रहा है, सारे के सारे सही है। चार ब्लॉक होते हैं और एफ ब्लॉक में केवल थर्ड ग्रुप में होता है। एफ ब्लॉक किस ग्रुप में होता है भाई? थर्ड ग्रुप में। ये देखो, ये क्वेश्चन बताओ, ये क्वेश्चन बताओ तब अच्छा लगे। देखिएगा, कहा है अणु अथवा परमाणु के बीच, जैसे हाइड्रोजन हाइड्रोजन के बीच, क्लोरीन क्लोरीन के बीच, हाइड्रोजन ऑक्सीजन हाइड्रोजन के बीच, अमोनिया के बीच, इन सभी के बीच जो बॉन्ड लगे होते हैं इसको रासायनिक बंध कहते हैं। इसको क्या कहते हैं? रासायनिक बंध कहते हैं, केमिकल बॉन्ड कहते हैं। हाइड्रोजन बॉन्ड किसके बीच में होता है? हाइड्रोजन और फ्लोरीन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन और क्लोरीन के बीच में, फोन कॉल कहते हैं। पूछा है किसी परमाणु के कोर इलेक्ट्रॉन कौन है? किसी परमाणु के कोर इलेक्ट्रॉन कौन है बताओ। बाह्यतम कोश में उपस्थित इलेक्ट्रॉन, जैसे क्लोरीन को ले लो, दो आठ सात सत्रह होता है, तो इसको हम कहते हैं संयोजी इलेक्ट्रॉन। इसको हम क्या कहते हैं? संयोजी इलेक्ट्रॉन। और इसको हम क्या कहते हैं? दो और आठ को हम क्या कहते हैं? तो जो दो और आठ है इसको हम कहते हैं कोर इलेक्ट्रॉन। क्या कहते हैं मेरे भाई? Core electron. तो आंतरिक कक्षाओं में उपस्थित इलेक्ट्रॉन ही है, ठीक ना। आंतरिक कक्षाओं में, ये बाह्य कक्षा है, इसको हम कहते हैं बाह्य, ठीक है। पूछ रहा है किस बंध की, किस बंध की बंध ऊर्जा सबसे ज्यादा होती है? बताइए, किस बंध की बंध ऊर्जा सबसे ज्यादा होती है? आयनिक, सहसंयोजी, धात्विक और हाइड्रोजन। तो यहां पर जो आयनिक है, अगर ध्यान से समझिएगा तो आयनिक बंध जो होते हैं किसके बीच में बनते हैं?
तो धातु और अधातु के बीच। किसके बीच में बनते हैं? तो धातु और अधातु के बीच इलेक्ट्रॉन के स्थानांतरण से। कैसे बनते हैं? तो इलेक्ट्रॉन के स्थानांतरण से। याद रहेगा। और यहां पे जैसे सोडियम में इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर करेगा तो प्लस आएगा, क्लोरीन ग्रहण करेगा तो माइनस आएगा। यहां पर आयनिक बांध सबसे मजबूत यही है। ये किसके बीच में बनता है? अधातु और अधातु के बीच, अधातु और अधातु के बीच। यहां पर कौन सा बंध होता है? सहसंयोजी। कौन सा बंध होता है भाई? सहसंयोजी होता है। हाइड्रोजन बंध हाइड्रोजन और फ्लोरीन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन और क्लोरीन के बीच होता है, याद रहेगा। चलो, किस यौगिक में आयनिक सहसंयोजक तथा उपसहसंयोजक तीनों आबंध पाया जाता है? बताओ, किस यौगिक में तीनों आबंध पाया जाता है? तो इसमें देखिएगा, ये जो NH4Cl है ना, इसमें तीनों आबंध पाया जाता है। देखो, पीठ जब दर्द करता है तो हम लोग ऐसे करते हैं, ऐसे ऐसे काम चला लेते हैं, आप लोग को पता भी नहीं चलता है। चलिए जल्दी आओ भाई। पूछ रहा निम्नलिखित में से किसमें हाइड्रोजन बंध पाया जाता है? हाइड्रोजन बंध किसमें पाया जाता है? तो भैया जल में ना, बर्फ आइस वाइस बनेगा ना, आइस में, और आइस में चार हाइड्रोजन बॉन्ड पाया जाता है कि नहीं? चार। ओहो हो, बहुत बढ़िया। <laughs> चलिए, रासायनिक बंध के निर्माण में क्या होता है? देखो, हाइड्रोजन अलग घूम रहा है, इलेक्ट क्लोरीन अलग घूम रहा है, हाइड्रोजन क्लोरीन के बीच में रिश्ता हो गया, हाइड्रोजन की एनर्जी कम हो गई और क्लोरीन की भी एनर्जी क्या हो गई? कम हो गई। क्यों? क्योंकि पहले घूम रहे थे, अब बंधन हो गया। तो जब भी बंधन में जाओगे ऊर्जा में क्या आएगी? कमी आएगी। ये रासायनिक बंध से सीख लो। कह रहा है किसी तत्व की अन्य तत्वों के साथ संयोजन करने की क्षमता, किसी तत्व के संयोजन करने की क्षमता क्या कहलाती है? तो नाइट्रोजन की संयोजकता तीन है, मीथेन की में कार्बन की संयोजकता चार है, ठीक है, वाटर में ऑक्सीजन की संयोजकता दो है। तो तत्वों की क्या कहलाती है? संयोजकता। अरे भाई मस्त, मजा आ गया हो। किसी तत्व का तुल्यांकी भार, तुल्यांकी भार तथा संयोजकता का गुणनफल किसके बराबर होता है? तो देखो बाबू, इधर देखो, तुल्यांकी भार जो है ना, तुल्यांकी भार अणुभार बटा संयोजकता के बराबर है। तो यहां पे कह रहा है अणुभार, तुल्यांकी भार और संयोजकता का गुणनफल क्या होगा? अणुभार के बराबर होगा। क्या होगा? अणुभार के। ये फार्मूला रट लेना, मिलेगा जल्दी, नॉर्मल किताबों में क्वेश्चन पूछता भी नहीं इससे जुड़ा हुआ।
यहां पर देखो आठ का ये क्लास एट की एनसीईआरटी है बेटा, ये पूछा अणुओं और परमाणुओं के मध्य आरोपित वह आकर्षण बल जो एक निश्चित ज्यामितीय देता है। ये तो हमको लग रहा है डी है बेटा, ये तो पढ़ाए हैं, अभी क्वेश्चन ये हुआ था। तो चलिए इसी के साथ आज के सेशन को यहाँ समाप्त करते हैं। समय हो चुका है, याद रखिएगा MD Classes की ये किताब एकदम तहलका मचा दी है, चौदह हजार से ऊपर ऑनलाइन और ऑफलाइन बिक चुकी है बेस्ट सेलर की कैटेगरी में। तो आपको ध्यान पे रखना है, Bihar police book by MD Classes Flipkart पे सर्च करना है, ये आपको बेस्ट सेलर के कैटेगरी में मिल जाएगी, ठीक ना। तो जाके जोरदार तरीके से जिन लोगों ने नहीं लिया इसको ले सकते हैं। इसके अलावा आप जानते हैं इस क्लास की जो पीडीएफ है, अभी जो क्लास पढ़ाएं इसकी अगर पीडीएफ आपको चाहिए तो MD Classes के एप्लीकेशन पे जाइए, नाम नंबर रजिस्टर कीजिए और फ्री में क्लास नोट सेक्शन में जाइए, एक एक चैप्टर का एक एक दिन का पीडीएफ आपको मिल जाएगा। तो आज के लिए बस इतना ही। Bharti, Bablu, unique girl, Tuntun, Ashu, Rupesh ji, bye bye, tata. कब मिलेंगे, अब कब मुलाकात होगी? किसी को किसी भी प्रकार की क्वेरी हो तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं, क्वेश्चन पूछ सकते हैं। बिहार पुलिस कांस्टेबल की तैयारी करने वाले सारे दोस्त याद रखिएगा, ठीक है। हाँ भैया, अब बहुत दिनों के बाद दो तीन लोगों का कमेंट लेने का मौका है। क्या कह रहे हैं भैया? अशोक मौर्य जी कुछ कह रहे हैं, रुकिए पहले सुन लेने दीजिए। जिनको जाना है जा सकता है। अच्छा, आप मेरे दिल की धड़कन है। अच्छा ओके सर, बहुत बहुत धन्यवाद भैया अशोक जी। सर बीएसएससी के लिए सफिशियंट है क्या? बिल्कुल सफिशियंट है दोस्त। ऐसा नहीं है कि डेली एक ही लेवल होगा, कभी अप अप लेवल होगा, कभी डाउन लेवल होगा। अब चांद पे मिलेंगे सर। अच्छा बहुत बहुत धन्यवाद भैया रुपेश। चांद पे तुम पहुंचो, हम यहीं से टाटा बाय बाय करते हैं, ठीक ना, क्योंकि तुमको तो आना नहीं है वापस। आप बहुत अच्छा पढ़ाते हैं ट्विंकल जी, बहुत बहुत धन्यवाद। आशु मिश्रा जी, आज की क्लास सर आप रिप्लाई नहीं करते। अच्छा जी, ऐसा है क्या? ऐसा नहीं है। जुल्फी है, राज दुर्गेश जी हैं, नाराज जी हैं, कल्पना है, भारती है, सभी को बहुत सारा स्वागत। अरबाज आलम जी, आज की क्लास कैसी लगी? क्लास समाप्त होने के बाद कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा। हाँ, अपने दिल की गिरह खोल दीजिएगा और अगली क्लास में क्या चाहिए वो भी लिख दीजिएगा। बिहार एसआई का भी डेमो आपको मिलेगा, थोड़ा इंतजार का मजा लीजिए। याद रखिए, बिहार पुलिस कांस्टेबल की तैयारी के लिए MD Classes का परिवार पूरी तरह से डेडिकेटेड है और हमारी एक ही इच्छा है कि आपकी जो आवश्यकता हो, आपकी जो ए, हमारी जो सामर्थ्य हो, वो ऐसी होनी चाहिए कि आपकी सारी आवश्यकताओं को पूरा कर सके बिहार पुलिस कांस्टेबल के एग्जाम में। और फिर से हम एक बार और आपको धन्यवाद देना चाहते हैं कि आपने जो इस चोर उचक्कू और भ्रष्टाचार के जाल में फंसा हुआ बिहार पुलिस कांस्टेबल का ये पेपर जो आपने कैंसिल कराकर दोबारा कराने की तरफ ले गए, उसके लिए फिर से आप कोटि कोटि धन्यवाद के पात्र हैं। इसके लिए बहुत सारा धन्यवाद आप सभी को। आप सभी ने वो कर दिखाया जो बिल्कुल सही और सही सही होना ही चाहिए था, यही होना चाहिए था। तो आज विदा लेते हैं। विदा लेता हुए माता चरण में सर झुकाता हूं, याद है ना भगत सिंह की कविता, फिर सुनाऊंगा अगली क्लास में। Thank you.